अलो फ्रेंड्स आज ICT Resources में हमारा नाइन्थ लिक्चर है और आज के सेशन में हम आपको पांथ बहुत इंपॉर्टेन विंडोज ट्रीक के बारे में बताने वाले हैं जो हमारे लिए बहुत हेलपूफुल हो सकती है हमारे जो पहली ट्रीक है वह है फाइल या फोल्डर को हा इनमें दो जो हमारे कोई परस्नल ड्राइब जिसमें हमारा परस्नल डिटार रखा है उसे माई कंप्यूटर से कैसे रिमूब कर दें कि वहां पर शो नहों फिर किसी पार्टिकुलर डिवाइस को इनेबल या डिसेबल करना जैसे हम चाहते हैं हम अपना लैप्टॉप किसी टे इसका वेब कैमेरा वर्क रखरम डिसेबल करें विविवीडि करने तो डिवाइस को 뜨ल करना और जब कभी कोई या फॉल्डर फॉल्डर ओपन करते हैं को गउसंदे करने के लिए या उनेबल कर सकते हैं जिससे वांस सबस्क्य सबस्क्राइब करेंग किसी सबसे बेसिक तरीका इसे मैक्सिमुम लोग जानती होंगे फिल्म वता देता हूं यह हमने एक फोलडर क्रियेट किया इसका नाम मैंने रख दिया n's हम इसके नदर कोई फाइल भी रख सकते हैं हमने कोई फाइल भी इसके दर क्रियेट कर दिया इस देटा भी हमने टाइप कर दिया अब हम चाहते हैं कि यह फोल्डर हमारा हीडेन हो जाए हाइड हो जाए दिखाई नहीं देटी को तो सब्सक्राइब इस पर हम राइट क्लिक करेंगे दिन प्रोपर्टीज पर जाएंगे यहां पर सामनी दिखें हमें एक आप्शन मिल ग सब्सक्राइब करना है अभी क्या पुछ रहा है कि इसके इंदर जो सब फोल्डर से वह भी हीडेन हो जाएं ओके अब देखिए फोल्डर हमारे हीडेन हो गया डिक्स्टॉप पे दिखाई नहीं दे रहा है अब दोबारा जबी से में देखना होगा तम कैसे देखेंगे उ जो हमारा टैब है यू टैब पर जाना है और यहां पर आपको मिलेगा ऑप्षन में चेंज फोल्डर एंड सर्च ऑप्षन अगर आपके सिस्टम में विंडोज सेवन यह एक्सपी है तो व्यू के अंदर यह आपको नीचे आप्षन आपको लास्ट में मिल जाएगा कर दिया अब इस डालाग बॉक्स में जो फोल्डर आप्षन का डालाग बॉक्स आया है इसमें दुबारा क्लिक करना व्यू टैप पर और यहां देखिए लिस्ट है चीजों की जिसमें शो हीडेन फाइल्स फोल्डर और ड्राइब्स यानि जिन यह फाइल फोल्डर को हमन तो हमने ओपन करके सारा वर्ग कर लिया या इसे हमें नॉर्मल करना है तो हम राइट क्लिक करके प्रोपर्टीज पर जाके फिर इसको हीडेन वाला हम चेक बॉक्स हटाके अप्लाई एंड ओके कर देंगे अब यह हमारा नॉर्मल हो जाएगा कभी क्या होलता कि आप इसी फॉल्डर को हिडेन घ्रते हो तो वह धिमी कलर का तो हो जाता है लेकिन इस प्रीन से गाइब नहीं आप जैसे यह क्यों करते हैं do not show hidden files, वो enable नहीं है, तो हमने my computer open किया, last में option पे गए, change folder and search option, folder option में हम view tap पे गए, और यहां परमक्या कर देंगे, don't show hidden files and folders, जब इस वाले box पे क्लिक होगा, show hidden files and folders, तो उन सारी file को भी show करेगा, जो hidden है, बस वो dimmed color कियोंगे, आपको पता चल जाएगा, यह file हाइट की गई है, तो आम तोर पे हम इस वाले radio बटन पे क्लिक करते हैं, don't show hidden files and folders, यानि हम hidden file या folder drive को नहीं show करना चाहते हैं, अब जैसे ही हम okay करेंगे, desktop पर देखी, फिल जो हमारा folder थानसार नाम से वो disappear हो गया, यह मैंने आपको पहली ट्रीक बताई, पहला तरीका बताया, file या folder को hide करने का, एक दूसर तरीका हमारा है, हम चाहते हम file या folder को hide ना करें, लेकिन तब दूसको हम protect कर दें, कोई उसको open ना कर पाए, यह मैं बता रहा हूँ, अब यह हम नए folder एक create करते हैं, दे दी हमने इंडिया, इसके अंदर में एक file create कर लेता हूँ, यूपी, यह हमने लिख दिया good morning, एक तो होता है कि हमने file या folder को hidden कर दिया है, वो show ही नहीं हो रहा, जैसे अब यह अनसान नाम का folder hidden है, यह इंडिया नाम का folder है, हम इसे hide नहीं करना चाहते हैं, हम इसे सिर्फ protect करना चाहते हैं, कि मेरे अलाबा कोई दूसरा बंदर इसको open ना कर पाए, यह हम कैसे करेंगे, इस folder पर हम right click करेंगे, again हम properties पे जाएंगे, यहाँ पर देखी जो, डालाग बॉक्स open है folder वाला, यहाँ पर यह तीसरा tab मिलना आपको security, क्या है, security tab मिलना है, यहाँ पर आपके जितने भी user आपके system में है, उन user की list आ जाती है, जैसे इस समय में जो user open है, वो aspire नाम का user open है, और भी user हो सकते हैं, तो आप क्या कर सकते हो, तो यह हमने क्लिक कर दिये user पर, अब यहाँ पर दे की permission दिया गया है, कि यह जो user है selected, यह इस file या folder पर क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है, तो permission में भी सब के सब allow है, यानि full control है, modify भी कर सकता है, read भी कर सकता है, write भी कर सकता है, सारी permission है, हम edit पर चलते हैं, और यहाँ पर सारी permission को, या तो हम अलग-अलग permission करें, हमने सब पर चेक कर दिया, यानि जो aspire नाम के user हमने select किया है, उस user के लिए हमने सारी permission को deny कर दिया, यानि disallow कर दिया, हम apply करते हैं, yes, ok, ok, अब Indian नाम का folder जो है, वो क्या कर दिया है, हमने protect कर दिया है, जैसे हम double click करेंगे, आप देखिए, you don't currently have permission to access this folder, इसके लिए फाइल भी create की थी, यूपी नाम से, वो कुछ भी हमें दिखाई नहीं देगी, यह, आपको फिर दिखा दूँ कैसे आप करते हूं इसको, मैं एक नया folder फिर बना लेता हूँ, अमेरिका नाम से, इसके लिए बहुत सारे folder फाइल हो सकती है, जिस folder को आप protect करना चाहते हो, आप उस पर right click करिए, जिन properties पर जाईए, security tab पर click करिए, जो तीसरा tab आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप user select करिए, जिस user के लिए आप यह permission set करना चाहते हो, आप edit करिए, फिर हमने लिया aspire और इसको, आपने सारे के सारे control को, full control, मतलब अपने वो modify कर सकता है, read कर सकता है, execute कर सकता है, कुछ नहीं कर सकता है, सब को हमने क्या कर दिए, deny कर दिए, ध्यान दगी, यहाँ पर user name set करना आप न भूले, फिर हमने ok कर दिया, yes, ok कर दिया, आप जो america नाम का folder है, वो aspire user open नहीं कर पाएगा, अब आपके दिमा में question आ सकता है, जैसे मैं कर रहा हूँ, यह काम कोई दूसरा कर सकता है, वो भी right click करेगा, property पे जाएगा, security टेप पे जाएगा, aspire click करेगा, edit पे जाके वो क्या कर देगा, यह permission remove कर देगा, क्या कर देगा, remove कर देगा, by default तो allow रहता ही है, जो deny किया गया था, वो remove कर देगा, तो permission grant हो जाएगी, नहीं permission मिल जाएगी, system है, लेकिन कोई दूसरा बंदा, जब other user से system open करता है, जो user का type standard होता है, यानि limited level का होता है, जब वो right click करके properties पे जाएगा, तो वहाँ पर उसको security टेप मिलेगा ही नहीं, यानि यह option सिर्फ admin वाले user में ही appear होता है, आता है, admin के लाबाबा, कोई दूसरा user login करता है, तब यह security टेप वहाँ पर उसको show नहीं होगा, यानि वो folder पर permission नहीं set करता है, यह सिर्फ admin ही कर सकता है, ति यह मैंने दूसरा tool आपको बता है, कि हम कैसे folder को protect कर सकते हैं, तीसरा हमारा बहुत important option है, जब हम my computer open करते हैं, जिसका विंडोस 10 में नाम हो गया, इसको जब हम open करते हैं, यहाँ पर देखें, C drive, D drive, E drive, F drive, H drive, पांच drive आपको show हो रही हैं, अब हम यह मान लेते हैं, कि F drive में हमारा बहुत important data रखा हुआ है, personal data रखा हुआ है, हमारे absence में, जिस particular folder को हमने lock कर दिया, वो तो कोई open नहीं कर पाएगा, लेकिन आम तर पर जितने भी drive हैं, यह protected नहीं होती है, कोई अगर standard user का बंदा भी है, जो admin नहीं है, वो भी drive भी follow को देख सकता है, तो मैंने क्या किया है, अपने जो भी personal data है, उनको मैंने f drive पे रखा हुआ है, अब मैं चाहता हूँ कि f drive हमारा my computer से remove हो जाए, वो show ही नहीं हो, यह कैसे करेंगे हम f drive, देखे, मैं बिल्कुल easy step बताता हूँ, shorter बता हूँ कि आपको याद नहीं रहेगा, अब देखे, folder delete भी नहीं हो पा रहा है, जिसको आपने प्रोटेक्टेट कर दिया है, हम चलते हैं पहले माई कम्पूटर को, माई कम्पूटर में आपको option मिल ला है, administrative tools, नाम ही है administrative tools, यानि ये tools सिर्फ admin ही use कर सकता है, अगर कोई normal user या standard user है, जिसकी जो features होते हैं, rights होते हैं, limited होते हैं, यानि आज हम जो भी आपको setting बता रहे हैं, यह जो system का administrator है, वही कर सकता है, normal user ये setting नहीं कर सकता है, फोल्डर को फाइल, फाइल फोल्डर को hidden दो कर सकता कोई भी, लेकिन ये tool नहीं यूज कर सकता है, हम आते हैं administrative tool पर, यहाँ पर हम को option मिल ला है, computer management, computer management के अंतर मिलेगा हमें, disk management, यह इस पर हमने click कर दिया, disk management पर हमें मिलेगा storage, और जैसे हम storage पर click करेंगे, यहाँ पर फिर आए disk management, और यहाँ पर हमारे सारी की सारे drive शो हो जाएगी, बहुत carefully आप सुनिये, वना आप drive को delete भी मार सकते हो, जिस भी drive को हमको माई computer से remove करना है, उस पर हम right click करेंगे, और हम जाएंगे change drive letter and path, जान रखिए change drive letter and path, आपको delete नहीं करना है, आपको लगेगा my computer से drive करना, delete करना है, यह drive भी आपकी खतम हो जाएगे, पूरा data भी आपका चला जाएगा, हमें जाना है change drive letter and path, अब देखिए, यहाँ पर f drive है, एक तो हम यह कर सकते हैं, हम इसका नाम change कर सकते हैं, हम f की जगह पे कोई भी दूथर नाम यहाँ पे select कर सकते हैं, और main काम जो मुझे पताना था, वो मुझे करना था remove, क्या करना था remove, जैसे ही इसे मैं remove करूँगा, आप देखिए कि जो f drive है, वो हमारा my computer से गाइब हो जाएगा, height हो जाएगा, हम my computer पर चलते हैं, यानि इस PC पर चलते हैं, c drive है, d drive है, e drive है, f drive नहीं है, सीदे क्या आगया, h drive आगया, यानि f drive हमारे system से क्या हुआ, remove हो गया, अब वापस कैसे लाएंगे, मैं दुबारा आपको इस्टे पताता हूँ, हम चलते हैं control panel पर, हम चलते हैं administrative tools पर, यहाँ पर हम जाएंगे computer management पर, यहाँ जाएंगे disk management पर, यहाँ मिलेगा हमारा storage, fit disk management, और देखिए यहाँ पर drive शो हो गए, जिसका कोई नाम नहीं है, यहाँ पर कोई नाम ना शो हो, जैसे e drive दिख रहा है, d दिख रहा है, c दिख रहा है, जब नाम ना शो हो, आप समझ जाएंगे यही घ्रिन वाले drive है, आप इस पर right click करिए, और आप जाएंगे change drive later and path, और यहाँ पर आप add button पर click कर दीजिए, जैसे आप add button पर click करेंगे, वो drive दुबारा active हो जाएगा, ठीक है? right click करना है, change drive later and path पर जाना है, और क्या कर देना है, आइड करके, पर्षमयार लिक कर चुका हूँ, अब देखे, आप my computer पर आईए, आप देखे, आपका f drive भी एपियर हो गया, तो यह हमने आपको बता है, कैसे किसी भी particular drive को my computer से hide कर सकते हैं, और एक बहुत important option हमारा और है फोर्थ, हम चाहते हैं, हमारे computer की कोई भी device वर्क ना करे, चा करें? वर्क ना करें, जैसे हमारे laptop में DVD drive लगा हुए है, रोज कोई बंदा ले किया जाता है, भाई यह DVD राइट कर दिए, भाई यह DVD राइट कर दिए, तो हम devices को कैसे enable और disable करेंगे, अभी मैं आपको दिखाता होगी, यह मैं अपना camera open करता हूँ पहले, यह मैंने time click किया, यह हमारा camera application आ गया, अभी देखें, मैं camera को open कर रहा हूँ, ठीक ना? यह camera हमारा क्या हो रहा है, open हो रहा है, ठीक है? आपको दिख रहा होगा image पूरा, अभी मैं camera access कर पा रहा हूँ, इसी तरीकी से हम DVD drive भी access कर पाएंगे, हम इसको disable कैसे करेंगे, यह मैं आपको बताने वाला हूँ अभी, हमें करना क्या है, my computer पर right click करना, और properties पर जाना है, और यहां पर हमें आप्शन मिला है, device manager, यहां मिला है, device manager, हम device manager पर click करते हैं, double click करते हैं, यहां पर device manager में देखिए, जितने भी devices हमारे computer से connected हैं, वो सब आ गई, audio input आ गया, बैटरी आ गया, Bluetooth आ गया, camera आ गया, DVD ड्राइब भी हैं, कहीं आपको मिल जाएगा, मौस मिल जाएगा, यह DVD ड्राइब मिल गया, हम चाहते हैं, कि हमारा camera वर्क ना करें, हम एपर डबल click करेंगे, इसका driver दिखा रहा है, आप देखिए, camera में इसलिए लिखा रहा हूँ, क्योंकि मैं आपको डिस्प्ले करके शो कर सकता हूँ, DVD ड्राइब आपको दिखेगा नहीं मेरे लेप्टॉप में, कि drive ओपन हो रहा है, नहीं ओपन हो रहा है, अभी मैंने आपको दिखा है, camera हमारा वर्क कर रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है, ठीक है, camera हमारा वर्क कर आपने देखा, अब हम यहाँ पर, camera पर click किये हमने, मैं फिर बता दूँ, यहाँ तक कहां से पहुचेंगे, हम माई computer पर right click करेंगे, properties पर जाएंगे, और हम device manager पर जाएंगे, आपको control panel में भी option मिलता है device manager, यह कई जगह पर आपको मिलता device manager, कहीं से भी आप open कर लिए, option आपका है device manager, हम click करते हैं cameras पर, यह camera का हमारा driver आगया, हम इस पर right click करके, disable device कर देते हैं, क्या करतेते हैं, disable device, अब हमारा camera वर्क नहीं करेगा, इसी तरीके से हम DVD drive के click करते हैं, हम इसका driver यहाँ पर आगया, हम right click करके, disable device कर देते हैं, जान रखिए uninstall device मत करिएगा, वहना driver ही uninstall हो जाएगा, proper work नहीं करेगा, permanently disabled हो जाएगा, हमें आपर disable device करना है, यास, अब हमने DVD drive को, और अपने camera को क्या कर दिया, disable कर दिया, जब मैं फिर आपको दिखाता हूँ, मैंने दुबारे start बटन पर click किया, और camera पर click किया, मैंने, और हमने इसको open करने का कोशिश किया, देखिए, we cannot find your camera, यानि camera है तो हमारे system में, लेकिन जब मैं इसको start करो, तो क्या बोला है, we cannot find your camera, क्योंकि हमने camera वाली device को क्या कर दिया है, disable कर दिया है, तो यह option बहुत important है, basically तब जब बहुत सारे, जान पहचान के लोग या रिष्धार आपका laptop मांगते हैं, वीडियो चैट करने के लिए, या शादी की DVD देखने के लिए, तो आब उनको बोल सकते हो, पर जाएंगे, और यहां पर हम camera पर click करके, इसको उमकर लेंगे enable device, हमारी device enable हो गई, और हमने DVD drive को भी disable किया था, तो उस पर भी मैं right click करता हूँ, और enable device कर देता हूँ, अब हमारा camera और DVD drive दोनों working order में आगे, मैं फिर आपको याद दिला दूँ, कि आपका laptop जब कोई लेकी जाता है, वो भी यह option अगर जानता है, उसने भी class हमारी लिया हुआ है, तो वो अगर device को enable disable करना चाहेगा, तो वो नहीं कर सकता है, तो हम कभी भी main या admin का password किसी को नहीं देते हैं, हम दूसरे बंदे के लिए, नए user create कर सकते हैं, यह तो multi user का feature है, और उस नए user को हम standard type का create करेंगे, limited type का create करेंगे, हम other person के लिए, other member के लिए जो हमारा system use करते हैं, उनको हम admin वाला user कभी भी नहीं provide करते हैं, उन्हें हम limited level का username और password देते हैं, जिसे वो बहुत ज़्यादा change हमारे system में न कर पाएं, और आज की date का जो last option हमारा है, कि जैसे हमने my computer open किया, कोई folder open किया, उसमें multiple file हैं, बहुत सारी file हैं, जब हमें कई file को साथ में select करना होता हैं, वीव के चलते हैं, इसको list में open कर लेते हैं, जैसे यह बहुत सारे folder है, हमको बीच-बीच में जब कोई folder select करना होता, तो हमको control बटन प्रिस करके रखनी पड़ती है, और जो file या folder हमको select करना होता, ऐसे हम select करते हैं, हम यहाँ पर एक check box enable कर सकते हैं, जिसे हम अलग-अलग item को बहुत आराम से select कर सकते हैं, कैसे करेंगे देखिए, हम आते हैं view पर, और option में आते हैं, और change folder and search option, यहाँ पर हम अगेर आजाएंगे view में, यहाँ पर देखिए, जोलाग box में, बहुत सारे आपको check boxes दिखाई दे रहे हैं, यही पर आपका एक option मिलेगा, यह, use check boxes to select item, यह, use check boxes to select item, इसको हमने check कर दिया, और हमने कर दिया, अब इससे फर्क क्या पढ़ेगा, देखिए, हम जहाँ भी move कर रहे हैं, उसके सामने एक check box बन के आ जा रहा है, और जिसको हम चाहते हैं, और हम से click कर देते हैं, वो select रहता है, हम उसको control button प्रेस करने की जरूरत नहीं है, यह चाहिए, जिस mode में, अगर हमने view change कर दिया, last icon, small icon, तब भी आएगा, आप देखिए, जिस folder पर आप move कर रहे हैं, तो हम पर उपर check box बन के आ जा रहा है, हम click कर दे रहे हैं, यहाँ फोल्डर पर वो check box पर यहाँ पर वो select हो जा रहा है, और वो हट भी नहीं रहा है, तो कितना आसानी से हमने आपको multiple selection बता दिया, तो हमने आपको file या folder hide करना बता दिया, file folder को project करना बता दिया, my computer जे किसी drive को hide करना बता दिया, और मैंने आपको multiple selection के लिए check box इनेबल करना भी बता दिया, यह 5 basic tool मैंने आपको बता दिये, तो I think यह पांचो tool आपके लिए बहुत important होंगे, अगर आपको वीडियो ज़रा भी पसंद आई हो, तो please आप अपने FB पर इसको share कर सकते हो, WhatsApp पर share कर सकते हो, तो आज का हमारा ये session यहीं पर complete होता है, Thank you.